Hello friends, welcome to study U P S C channel. जैसे कि आपको पता है कि हमने एक नई सीरीज लॉन्च की है जिसका नाम है कंसेप्ट बिल्डर फॉर geography. देखिए देखो फ्रेंड्स, ये जो मैंने सीरीज स्टार्ट की हुई है इसका बेसिकली पर्पस क्या है कि ताकि जब मैं आगे हायर लेवल के आपको स्टडी करवाऊंगा तो वहाँ पे क्या है कि आपको ये जो वर्ड्स यूज़ करूँगा अभी मैं वहाँ मैं डायरेक्ट वर्ड्स लूँगा, तब क्योंकि अगर मैं डायरेक्ट आपको वो पढ़ा था तो फिर आपको बाद में बाद में पूछते सर ये कंसेप्ट समझ में नहीं आया हमें, ये बताओ ये क्या होता है। तो इसलिए मैंने सोचा कि पहले जो इसमें geography में मेन मेन जो टर्म्स आती हैं, स्पेशली जो एन सी ई आर टी की आपकी बुक्स हैं, क्योंकि एन सी ई आर टी हम पढ़ते किस लिए, एन सी ई आर टी हम इसलिए पढ़ते था कि जो बेसिकली जो आपके टर्म्स हैं, सिंपल सिंपल टर्म्स जिनको इसमें इन्होंने सिर्फ डिफाइन क्या होता है वो हमें पता चल जाए, ताकि जब हम मेन बुक के ऊपर आएँ, मेन रेफरेंस बुक पे आएँ, तो उसमें वो टर्म्स हमें बाद में वहाँ पे स्टक ना करे कि हाँ इसका मुझे मतलब नहीं पता। ठीक है, तो I hope आपने कल वो वीडियो काफ़ी इंजॉय की होगी। So let's start for our today's work. Okay, तो सबसे पहले आता है what is globe. देखिए ग्लोब क्या है, ग्लोब एक जस्ट मिनिएचर फॉर्म है इसके अर्थ की। अब आपको सपोज करो हम ग्लोब क्यों यूज करते हैं, देखिए ग्लोब हम इसलिए यूज करते हैं ताकि इसमें देखिए सारे कंट्रीज जो हैं हमें दिख जाएं। ठीक है, ये सारे कॉन्टिनेंट्स हैं वो हमें क्लियरली विजिबल, हम उसको स्टडी कर सकें एज ए स्टडी पर्पज पे। अब देखिए मैं आपको रियल में जो ग्लोब होता है वो दिखा देता हूँ, रियल ग्लोब कैसे होता है। देखिए ये हमारा अर्थ है, ठीक है, ये रियल ग्लोब है। ओके, तो अब इसको स्टडी करने के लिए अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम करूंगा, ये देखिए, तो अब आपको इसको क्या स्टडी कर पाओगे? अब इसको अगर मैं रियल को देखता हूँ, देखो हम इसको स्टडी नहीं कर सकते, इसलिए हम इसको क्या एक मिनिएचर फॉर्म में पढ़ते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं क्या, globe. Okay, so let's move to next term now. अब आता है axis and poles of the earth, कि एक्सिस क्या होती है और पोल्स क्या होते हैं। देखिए फ्रेंड्स, एक्सिस क्या होते हैं, आपको आपने अगर थोड़ा बहुत फिजिक्स भी पढ़ा हो टेंथ लेवल तक या अगर आपने ट्वेल्थ लेवल तक भी फिजिक्स पढ़ी होगी तो आपको पता है जो भी सर्कुलर बॉडी होती है वो जब रोटेट करती है तो वो एक एक्सिस के ऊपर रोटेट करती है, जो कि एक इमेजिनरी लाइन होती है। सिमिलरली वही केस हमारे अर्थ के अंदर है। अब अर्थ के केस में क्या है, ये देखिए ये जो लाइन है ये एक इमेजिनरी लाइन है जिसको हमने जस्ट अपनी स्टडी को इजी बनाने के लिए इमेज इमेजिन किया है कि हाँ ये कोई लाइन है जिसके अराउंड ये अर्थ रोटेट कर रही है। ओके, तो जिसको हम क्या बोल देते हैं, एक्सिस ऑफ the earth. अब ये एक्सिस ऑफ the earth जो है, आपने देखा होगा एक तो यहाँ पे टॉप पे और एक बॉटम पे कनेक्ट हो रखी है, ठीक है, अर्थ के, तो जिसको हम क्या बोल देते हैं, पोल्स। अब पोल्स आपको पता ही, एक्सिस दो पॉइंट को टच करके निकल रही है अर्थ के, तो इसलिए ऑब्वियसली पोल भी कितने होंगे, दो पोल। जो अपर पोल है उसको बोलते हैं हम नॉर्थ पोल, ठीक है, और जो नीचे है इसको हम क्या बोलते हैं, साउथ पोल।
ओके एंड फ्रेंड्स, अभी आपको इस डायग्राम से एक चीज और पता चल रही होगी कि जो ये एरो दिखा रखा है आपको, sorry sorry for this light disturbance, देखिए ये जो एरो ये जो एरो दिखाया हुआ है इसका मतलब क्या है, ये मूवमेंट बता रखी है अर्थ की, कि जो अर्थ की मूवमेंट है वो कैसी है, वेस्ट टू ईस्ट। यानी कि अगर मैं उसको क्लॉक फॉर्म में बोलूं कि जैसे हम क्लॉक फॉर्म में क्या बोलते हैं, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, तो ये किस डायरेक्शन में रोटेट करती है अर्थ, एंटी क्लॉकवाइज। ओके, तो let's move to next term. अब आता है इक्वेटर। इक्वेटर क्या होता है, देखिए आपने सुना भी होगा, हिंदी में बोलते हैं इसको भूमध्य रेखा। कि इक्वेटर क्या होता है, इक्वेटर जस्ट सिंपली एक रेफरेंस पॉइंट होता है जिसको हम अपनी स्टडी में और इजी करने के लिए उसको यूज करते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे ये है, ये जो लाइन है, ये हम इसलिए इसको यूज कर रहे हैं ताकि अब देखिए इसने इस लाइन ने क्या किया, इसको अर्थ को, ये ग्लोब को क्या टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। अब हमें हमें इसकी नीड क्यों है कि हमें इस इस इक्वेटर की नीड क्यों है। देखिए अब सपोज करो ये जो कॉन्टिनेंट है पूरा, ये क्या है, ये पूरा कॉन्टिनेंट क्या है, नॉर्थ अमेरिका, ठीक है। अब इस नॉर्थ अमेरिका में देखिए यहाँ पे ये जो है ये कनाडा है आपका, और ये नीचे जो है ये अमेरिका है, ठीक है। अब मेरे को ये देखना है कि ये इक्वेटर से कितना ऊपर है, और जो साउथ अमेरिका ये नीचे ये साउथ अमेरिका है पूरा कॉन्टिनेंट, इसके अंदर जैसे ये ब्राजील हो गया यहाँ पे, ठीक है, यहाँ आपका चिली हो गया, पोर्चुगल सॉरी अर्जेंटीना हो गया, ओके। तो अब मुझे ये देखना है कि ये जो कंट्रीज हैं ये और अमेरिका और साउथ अमेरिका की जो भी दोनों कंट्रीज हैं वो आपस में कितनी दूर है। तो उसके लिए अब मैं कैसे, कोई मुझे रेफरेंस पॉइंट तो होना चाहिए, क्योंकि देखो आपका जो geography है बेसिकली क्या है, ये साइंस का मिक्स है। इसमें आपका मैथ्स भी आता है, इसमें आपके फिजिक्स भी, फिजिक्स के लॉज भी लगते हैं, ओके, इसमें आपके जो बायोलॉजिकल प्रोसेस है वो भी इसमें आती है। तो अब देखिए ज्योमेट्री, इसके अंदर ज्योमेट्रिकल प्रोसेस लगा हुआ है कि अब मुझे कुछ भी देखना है तो उसके लिए पहले एक रेफरेंस पॉइंट होना जरूरी है, तभी तो मैं बता पाऊंगा कि वो कितने दूर है। सपोज करो अगर आप किसी पोजीशन किसी एरिया से चलते हो, ठीक है, फिर आप बोलते हो कि मैं आज एक किलोमीटर चला, तो आप कैसे बोलते हो कि एक किलोमीटर चले? आप इनिशियली एक रेफरेंस पॉइंट लेके चलते हो कि हाँ मैं उस जगह से या उस रोड से चला था और मैं यहाँ आज इस पोजीशन पर आया हूँ, तो यानी कि मैंने वहां से यहाँ तक कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, वन किलोमीटर। तो सिमिलरली इक्वेटर का भी अर्थ के अंदर क्या काम है, वो एक रेफरेंस पॉइंट के लिए यूज होता है, ओके। और ओके नेक्स्ट है आपका hemisphere and parallel of latitudes, कि ये क्या होते हैं। देखिए इक्वेटर मैंने आपको जैसे लास्ट लाइन में बताया था, इक्वेटर इसको टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है, ओके। तो जो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, इस डायग्राम में देखिए, देखिए ये है हमारा इक्वेटर, और ये क्या कर रहा है, इसको ग्लोब को इसने टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। एक तो अपर है, यानी कि जो यहाँ पे ये पोल हो गया हमारे, जो एक्सिस है हमारी अर्थ की, ठीक है। तो देखिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक और यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये क्या हो गया हमारा, ये हो गया हमारा क्या, एक हेमिस्फीयर, यानी कि आधा आधा सर्कल ही तो बना है ना ये। अगर जब मैं इसको डिवाइड कर देता हूँ, अगर इसको मैं कट करता हूँ तो हमें क्या मिलेगा, एक सर्कल ही तो मिलेगा, बट कैसा, हेमिस्फीयर, आधा सर्कल मिलेगा, ठीक है। तो इसको हम ऊपर वाले को क्या बोल देते हैं, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, और नीचे वाले को क्या बोल देते हैं, सदर्न हेमिस्फीयर। ओके, उसके बाद अब आता है लैटिट्यूड्स। देखिए लैटिट्यूड्स क्या होते हैं, देखिए यहाँ इक्वेटर के ऊपर आपको दिख रही होंगी ये येलो पैरेलल लाइंस दिख रही होंगी ये, सिमिलरली यहाँ नीचे भी। तो ये जो लैटिट्यूड्स हैं ये हमें क्या बताते हैं, लैटिट्यूड्स हमें बताते हैं कि जो भी लैटिट्यूड्स, अब देखिए इन लैटिट्यूड्स के आगे यहाँ पे डिग्रीज में मेंशन किया हुआ है कि ये फिफ्टीन डिग्री लाइन है, ये फोर्टी फाइव डिग्री लाइन है। तो ये हमें ये बताता है कि जो भी इस लैटिट्यूड पे कोई भी कंट्री होगी तो हमें पता चल जाएगा वो इक्वेटर से कितना नॉर्थ में है या कितने साउथ में सिचुएटेड है। ओके, अब आपके माइंड में क्वेश्चन आता होगा कि सर फिर ये फिफ्टीन डिग्री हमें कैसे पता चलता है कि ये फिफ्टीन डिग्री लाइन है या फोर्टी फाइव डिग्री लाइन है। तो उसके लिए आपको मैं यहाँ राइट साइड में जो इमेज बनी हुई है उस पर लेके चलता हूँ। देखिए यहाँ पे देखिए, अगर आपने ज्योमेट्री पढ़ी होगी, मैथ्स मैथ्स में ज्योमेट्री पढ़ी होगी, तो देखिए ये हम जब भी कोई एंगल मेजर करते थे तो सबसे पहले क्या करते थे, एक रेफरेंस लाइन लेके चलते थे जिससे हम एंगल को मेजर करते थे। सिमिलर यहाँ पे ये देखिए जीरो डिग्री हमने सबसे पहले इनिशियली लेके चले, जो क्या है हमारा इक्वेटर। अब यहाँ पे देखिए ये जो लाइन है ये थर्टी डिग्री एंगल बना रही है। अगर मैं ये तो टू डी, ये जो मैं बता रहा हूँ आपको ये टू डी व्यू है, अगर मैं इसको यहाँ एक्सटेंड करता हूँ तो क्या है, थ्री डी व्यू हो जाएगा। तो सिमिलरली अब ये जो लाइन यहाँ आ रही है थ्री डी व्यू में, तो ये क्या बन जाती है यहाँ पे थर्टी डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड का एंगल मेजर बताते हैं हमें, ठीक है, कि इक्वेटर से ऊपर है। सिमिलरली अगर मैं यहाँ आ जाता हूँ, ये देखिए इधर फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है, तो ये अगर जब मैं इसको टू डी से थ्री डी के अंदर ग्लोब पे लेके आता हूँ तो ये लाइन यहाँ आ रही है। ओके, तो ये ये देखिए यहाँ इसमें देखिए यहाँ पर देखिए forty five degree south latitude already हमें यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये एंगल इस हिसाब से इन्होंने मेजर किया हुआ है। ओके, I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। आगे नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड। देखिए अभी मैंने आपको बताया था इक्वेटर क्या है, उस पर कौन सा एंगल बनता है, जीरो डिग्री, क्योंकि वो रेफरेंस पॉइंट है। उसके बाद आपका सबसे टॉप और बॉटम में जो जहां से एक्सिस पास होती है उसको क्या बोलते हैं हम, north pole and south pole, obviously है वो सबसे आपके ऊपर है, तो यानी कि रेफरेंस पॉइंट से बिल्कुल टॉप पे है, यानी कि एंगल कितना बना उनमें, नाइन्टी डिग्री।
ओके, ये देखिए मैंने लिखा हुआ है ninety degree north and ninety degree south. तो अब आता है फर्स्ट कि Tropic of Cancer. Tropic of Cancer मैंने आपके यहाँ मेंशन किया हुआ है कि इसका जो मेजरमेंट है वो कितना है, twenty three degree and half north में। अब नॉर्थ मैंने लिखा हुआ है तो इससे आपको साफ पता चल जाएगा कि इक्वेटर के नॉर्थ में, तो यानी कि कौन से हेमिस्फीयर में आता है वो, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। सिमिलरली ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है। ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न जो है twenty three and half degree south में है, यानी कि साउथ बोला तो मैंने, इसका मतलब आपको पता चल जाएगा जैसे मैं साउथ बोलूंगा तो यानी कि वो कहाँ है, सदर्न हेमिस्फीयर में। याद रखना जब मैं लैटिट्यूड बोल रहा हूँ तो वो ही चीज मैं किसके रेफरेंस में बोल रहा हूँ, इक्वेटर के। ओके, लॉन्गिट्यूड नहीं बोल रहा हूँ मैं, सिर्फ लैटिट्यूड बोल रहा हूँ। ओके, जिसको आप हिंदी में अक्षांतर और देशांतर बोलते हो। ओके, तो मैं लैटिट्यूड बोल रहा हूँ, लैटिट्यूड यानी कि इक्वेटर के रेफरेंस पॉइंट में बोल रहा हूँ। अगर मैं लॉन्गिट्यूड बोलूंगा वो मैं आपको आगे बढ़ाऊंगा। ओके, उसके बाद है आर्कटिक सर्कल। आर्कटिक सर्कल जो है वो कहाँ पे है, sixty six and half degree equator के नॉर्थ पे है। सिमिलरली अंटार्कटिक सर्कल वो कहाँ है, sixty six degree and half south of equator. अब मैं आपको इमेज पे समझाता हूँ। देखिए यहाँ पे ध्यान देना अब आप, देखिए ये हमारा क्या है, इक्वेटर। Okay, zero degree. अब आपने ये देखिए ये रेड लाइन जा रही है ये वाली, ये क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। यहाँ पे इन्होंने मेंशन भी किया हुआ है twenty three degree twenty six twenty six minute. Okay, similarly ये वाली, ये क्या है, Arctic circle sixty six degree thirty four minute. और एक चीज और याद रखना फ्रेंड्स कि जो ये मेजरमेंट है ये हमेशा हर साल थोड़ा थोड़ा चेंज होता रहता है। ऐसा नहीं कि ये सिक्सटी सिक्स से तो कल को अगले साल वो सेवेंटी बने, नहीं रहेगा सिक्सटी सिक्स, बट मिनट्स और सेकंड्स में थोड़ा थोड़ा वेरी करता रहता है ये। आज जैसे थर्टी फोर मिनट्स यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है तो ये हो सकता है फिर वो थर्टी टू पॉइंट समथिंग हो जाए, है ना, तो ये फिक्स नहीं होता है। ओके, बट हाँ ये फिक्स रहता है सिक्सटी सिक्स डिग्री, ये फिक्स रहता है। ओके, सिमिलरली यहाँ नीचे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है और यहाँ पे अंटार्कटिक सर्कल है। ओके, I hope आपको काफी इंजॉय आ रहा होगा, आज काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बता रहा हूँ आपको। फ्रेंड्स नेक्स्ट है heat zones of the earth. देखिए नाम से पता चल रहा है हीट जोन्स, यानी कि जब सन की जो लाइट, सनलाइट से जो अर्थ का पार्ट्स हीट होते हैं तो उसके अकॉर्डिंग हम अर्थ को कितने पार्ट में डिवाइड करते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, हीट जोन्स। फर्स्ट है हमारा टॉरेट जोन, सेकंड है टेम्परेट जोन और उसके बाद है फ्रीजिड जोन। देखिए फ्रेंड्स इसको आप पॉज करके और इसको आप आराम से पढ़ लेना। ओके, बट मैं आपको जस्ट बेसिकली समझा देता हूँ ये होता क्या है। देखिए टॉरेट जोन को हम ट्रॉपिकल जोन भी बोल देते हैं। ओके, अब मैं आपको इमेज के थ्रू समझाता हूँ, उससे आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। देखिए ये जो आपने देख रहा हो देखा आप ये देख रहे होगे लेफ्ट साइड में, ये देखिए जो बी है, सी रे है और ये ए रे जो है, ये आपको देखो ये डॉटेड लाइंस जो दिखा रखे हैं यहाँ पे क्या है, ये बिल्कुल नाइन्टी डिग्री एंगल बना रहे हैं उस अर्थ की सरफेस पे, बट ये जो सी रे है ये एक एंगल बना रही है, इस एंगल पे डेविएट हो रही है। ओके, तो इससे क्या पता चलता है हमें कि जो अर्थ की जो सरफेस है उस पर जो सनलाइट है वो इक्वल अमाउंट में नहीं आती है, ठीक है। ओके, तो अब इसको मैं आपको यहाँ इस इमेज से समझाता हूँ। देखो ये आपका ट्रॉपिक इक्वेटर है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है और ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है। तो जो भी ये बीच का एरिया आ गया ये सारा, ये वाला, इन दोनों के बीच में, उसको हम क्या बोलते हैं, टॉरॉइड जोन या फिर ट्रॉपिकल जोन। ओके, और जो area tropic of Cancer sorry tropic of Capricorn और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बीच में है, सॉरी हाँ, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और आर्कटिक सर्कल के बीच में जो एरिया है, और सिमिलरली साउथ में अंटार्कटिक सर्कल और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच का जो ये एरिया है, इसको हम क्या बोलते हैं, टेम्परेट जोन। ऊपर वाले को बोलते हैं नॉर्थ टेम्परेट जोन, नीचे वाले को बोलते हैं साउथ टेम्परेट जोन। अब देखिए टेम्परेट क्यों बोलते हैं, टेम्परेट हम इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि यहाँ पे कंप्लीट पूरे साल में क्या होता है, अर्थ पे जो टेम्परेचर रहता है वो मॉडरेट रहता है। क्यों? क्योंकि देखिए आपको इस इमेज से और भी अच्छे से समझ में आएगा। देखिए, sorry for this light disturbance, देखिए ये वाली, ये जो रे है और सिमिलरली ये नीचे ये जो रे है, क्या ये इक्वल इंटेंसिटी दे रहे होंगे जो यहाँ पे ये वाली तीन रे दे रही है? नहीं। तो इससे क्या पता चलता है कि यहाँ पे टेम्परेचर हमेशा, ये इस एरिया में हमेशा टेम्परेचर क्या रहेगा, कम रहेगा। ओके, तो इसलिए इसे हम बोलते हैं टेम्परेट जोन। और जो यहाँ पे अब मैं दोबारा बताता हूँ आपको, फ्रिजिड जोन इसको हम क्यों बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, टेम्परेचर सिक्स मंथ्स क्या होती है इस एरिया में, सनलाइट आती है, सिक्स मंथ्स नहीं आती है, तो इसलिए यहाँ पे क्या होता है, हमेशा आइस जमा जमा जमी रहती है, तो जिसलिए इसे हम क्या बोलते हैं, फ्रिजिड जोन। ओके फ्रेंड्स, तो I hope आपको काफी मजा आया होगा आज की वीडियो में। तो अगर आपको अगर आपने कल वाली वीडियो नहीं देखी है तो जिसमें हमने कल काफी बेसिक टर्म्स यूज किए थे अर्थ और उसके एटमॉस्फेयर से रिलेटेड, तो पहले आप उसको भी जरूर देखिए और अपने फ्रेंड्स को जरूर इन्फॉर्म करें ताकि उनके बेसिक्स क्लियर हो जाएं और geography सब्जेक्ट उनको भी ईजी लगे। क्योंकि देखिए फ्रेंड्स, geography कोई ज़्यादा वो नहीं है, एक साइंटिफिक सब्जेक्ट है। इसको अगर आप समझ के करोगे, जैसे अभी मैंने आपको ये इमेज के थ्रू समझाया है, अगर आप ऐसे करोगे तो आपको geography बिल्कुल ईजी सब्जेक्ट लगे। Okay friends, so thank you so much and I hope you enjoy today.